जय हिंद साथियों, मैं सर, कैसे हैं आप सब? शायद अच्छे होंगे। sscgd 2023 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, मॉक टेस्ट में अगर आपका मार्क्स कम आ रहा है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका जैसे उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, बिहार के, राजस्थान के रहने वाले हैं, झारखंड के रहने वाले हैं, हरियाणा के आप रहने वाले हैं, Hindi भाषी इलाके का आप रहने वाले हैं, आपका इस समय अगर 115 नंबर से ऊपर आ रहा है मॉक टेस्ट में, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आने वाले समय में अभी लगभग 70 दिन बाकी है और आपका तैयारी बहुत अच्छी से हो जाएगी और आप उस समय तक 132 नंबर, 130 नंबर से ऊपर ही पाएंगे। अगर आप असम के रहने वाले हैं, बंगाल के रहने वाले हैं, आप छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं, आप इधर अगर गुजरात के रहने वाले हैं, हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं, जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं, साउथ के रहने वाले हैं, अगर 70 नंबर से कम आप पा रहे हैं तो समझिए आपको थोड़ा सा तैयारी और करने की ज़रूरत है। अगर 70 नंबर से ऊपर पा रहे हैं तो आपको घबराना नहीं है। जैसे आप तैयारी कर रहे हैं वैसे तैयारी करते रहें। आने वाले समय में आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी और आप लगभग 100 नंबर के पास में पहुंच जाएंगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जो बच्चे मॉक टेस्ट में नंबर कम पा रहे हैं, अपना थोड़ा सा ट्रिक चेंज करिए पढ़ाई करने का। आपको क्या करना है कि जो याद करने वाला चीज़ है, जैसे आपका जनरल नॉलेज हो गया, आपका Hindi चाहे English जो भी आप चूज किए हैं, सुबह के टाइम कम से कम 2-3 घंटा तक आप याद करें। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि जो मैथ और रीजनिंग को उसमें वरीयता देते हैं और Hindi या English जो आपने चूज किया है जनरल नॉलेज उसको कम पढ़ते हैं। देखिए, नंबर उतना ही आपको इससे भी मिलेगा और आपको Hindi English जो आपने चूज किया हो जनरल नॉलेज, अगर इसमें आपने अगर अच्छा नंबर पा गए तो समझिए कि कोई भी आपको नहीं रोक सकता है। आपका रीजनिंग बहुत अच्छा तैयार ही हो गया होगा। बहुत सारे बच्चों को थोड़ा सा मैथ में दिक्कत होता है तो मैथ में आप लगाते रहिए, आपको घबराना नहीं है। दूसरे, आपको क्या करना है कि शाम के टाइम, शाम के टाइम रीजनिंग और मैथ, इन दोनों के ऊपर ज़्यादा समय आप दीजिए, क्योंकि इस समय याद नहीं करना है। याद करने वाला टोटल काम सुबह के लिए रखिए। अगर सुबह आप याद करते हैं तो आपके दिमाग में इतने अच्छे से सेव हो जाएगा, जब भी आप उसको रिकॉल करेंगे एग्जाम में आपको अच्छे से समझ में आएगा। आप डेली न्यूज़पेपर जरूर पढ़ें, क्या देश दुनिया में हो रहा उसके बारे में जानकारी रखें। रोज कम से कम समाचार आप 10 मिनट तक देखें क्या हो रहा है। इस समय देखिए कई स्टेट में अभी जैसे चुनाव हुआ था, वहाँ पर मुख्यमंत्री कौन बना, अभी गेम हुआ था, ये सब चीज़ अच्छे से बारीकी से अपने अंदर में अपडेट रखें। और दूसरी बात यह है कि आप डेली एक प्रैक्टिस सेट तो जरूर मारें, डेली समय लगा के एक प्रैक्टिस सेट मारें, जिससे
sscgdnewbharti 2023-24 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आपको सबसे बेस्ट बुक की तलाश है तो आपके लिए सबसे बेस्ट बुक हो सकती है चक्षु पब्लिकेशन की। अगर इस बुक के बारे में बात करते हैं 2800 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, बहुविकल्पी टाइप के इसमें क्वेश्चन मिलेंगे, जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए कुछ क्वेश्चन इसमें मिलेंगे और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन मिलेंगे। साथ में आपको मिलेगा 5 सोल्व पेपर और आपको 2800 क्वेश्चन मिलेंगे। इससे अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो एग्जाम में आपको बहुत ही ज़्यादा इससे मदद मिल सकती है। दूसरे अगर बात करते हैं कि जो नवीनतम पाठ्यक्रम के ऊपर आधारित आपको Hindi, math, reasoning, general knowledge का 20-20 क्वेश्चन का इसमें संग्रह जो है किया गया है, ये बहुत अच्छे तरीके से चुनिंदा क्वेश्चनों को इसमें शामिल किया गया है और बहुत अच्छे तरीके से इसमें समझाया भी गया है।
जो क्वेश्चन इसमें कठिन है उनको सोल्व करके भी दिखाया गया है। इसमें साथ में उत्तरमाला भी दिया गया है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी इसमें दिए गए हैं। अगर इस बुक के अलावा अगर आप प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं, चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी ले सकते हैं। इस बुक को और प्रैक्टिस सेट को आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से किसी भी तरीके से आप खरीदारी कर सकते हैं।
आपको ये पता लग सके कि आप कितना क्वेश्चन 60 मिनट में कर ले रहे हैं। जो कठिन क्वेश्चन है अभी से उसको पास करने की कोशिश करिए, नहीं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो कठिन वाले क्वेश्चन है उसी में जाके फंस जाते हैं और लास्ट में बहुत इजी इजी क्वेश्चन होता है। देखिए एग्जाम में जो बच्चे पहली बार बैठ रहे हैं उनको पता होना चाहिए वहाँ पर तीन टाइप्स के आपको क्वेश्चन मिलेंगे, जो बहुत ईजी, नॉर्मल और बहुत कठिन। जो बच्चे एग्जाम दे चुके हैं इससे पहले उनको पता है, तो आपको कठिन वाले क्वेश्चन में फंसना नहीं है। कठिन वाले क्वेश्चन दो चार ही होते हैं जो कि आपका पूरा समय बर्बाद कर देंगे। तो उन क्वेश्चन में अगर आप नहीं फंसते हैं तो ये मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता है। लेकिन मेहनत अगर सत्तर दिन आपने कर दिया, ये समझ लीजिए केवल आपको याद रहना चाहिए कि छः सात घंटा आपको सोना है और खाना है, उसके अलावा आपको बिल्कुल भी अपना समय वेस्ट नहीं करना है। जितना भी देर आप कोचिंग में जाते हैं, ऑनलाइन क्लासेज आप करते हैं, हफ्ता में एक बार मॉक टेस्ट देते हैं, आपको हरदम सोचना है कि कौन सा वाला क्वेश्चन हमारा जो है अभी कमज़ोर है, कौन सा चैप्टर हमारा कमज़ोर है, Hindi में हमको कहाँ दिक्कत आ रही है, रीजनिंग में कहाँ दिक्कत आ रही है, मैथ का कौन सा ऐसा चैप्टर है जो कि वहाँ से ज़्यादा नंबर उठता है, जैसे आपका हो गया काम समय का हो गया, परसेंटेज का हो गया, लाभ हानि का हो गया, आपका संख्याओं की संक्रियाएं हो गया, ये सब चीज़ बहुत अच्छे चैप्टर हैं और यहाँ से क्वेश्चन बहुत उठते हैं। अच्छे देख लीजिए, ऐसा नहीं कि जो चैप्टर मैंने बताया वहीं से, बहुत जगह से क्वेश्चन उठते हैं, आप देख लीजिए। लेकिन कॉन्फिडेंस आपके अंदर होगा, मेहनत करने का आपके अंदर लगन होगी, ये समझ लीजिए दुनिया की कोई ताकत नहीं आपको रोक लेगी। आप ये कोशिश करिए, आप सुबह याद करने वाला और शाम को प्रैक्टिस करने वाला, ये सब चीज़ करिए। मॉक टेस्ट आप जरूर दीजिए, प्रैक्टिस डेली एक मारिए, आप समय लगा के प्रैक्टिस मारिए। हम कह रहे हैं कि आप दस पंद्रह दिन तक आप करिए, ये दिसंबर जाते जाते आपका नंबर अपने आप बढ़ जाएगा। कभी हताश नहीं होना कि हमारा मार्क्स कम हो रहा था, हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ये वो, ऐसा नहीं है। आप सब कुछ कर लेंगे। बस यही है कि आप कितना मेहनत करने के लिए अपने आप को तैयार कर लिए हैं। जिस दिन आप अपने आप को एकदम कमर कस के तैयार हो जाएंगे, ये समझ लीजिए कि आप आधी लड़ाई जीत लेंगे। तो आपके ऊपर है आप कितना मेहनत करते हैं। तो जय हिंद साथियों, इसी तरीके का हम वीडियो लाते रहेंगे, आपको जानकारी देते रहेंगे। आपको घबराना नहीं है, बस आप मेहनत करिए, हम आपको टिप्स देते रहेंगे।